जोहार साथियों, झारखंड Current Affairs के एक नए वीडियो में सबसे पहले तो आप सभी लोगों का वेलकम है। जैसा कि आप सभी को पता है, झारखंड Current Affairs 2020-21 के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs को यहाँ पे डिस्कस करेंगे और इसी के अंतर्गत आज डिस्कस करने वाले हैं कुछ और महत्वपूर्ण Current Affairs को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। सबसे पहले तो चैनल को subscribe कर ले और इसके साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन पर Telegram चैनल का लिंक दिया गया है, जिसके थ्रू आप हमारे Telegram चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और चैनल रिलेटेड सभी अपडेट के साथ साथ इस लेक्चर की पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट सेशन को। सबसे पहले तो बात करते हैं झारखंड का एक जो बायोलॉजिकल पार्क है, जैविक उद्यान है, उसके बारे में। तो झारखंड का जो भगवान बिरसा जैविक उद्यान है, ध्यान रखिएगा इसका नाम सेम टू सेम यही याद रखना है, भगवान बिरसा जैविक उद्यान। इन्होंने अपना जो है पोर्टल लॉन्च किया है 2020 में और ऐसा करने वाला यह देश का चौथा जैविक उद्यान बन गया है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। अगर इस जैविक उद्यान की बात करें तो यह जो है चकला, जो ओरमांझी के समय के एक ग्राम है, वहाँ पे स्थित है और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, उन्नीस दो हज़ार नौ, दो हज़ार नौ से इसका जो नियंत्रण है वो झारखंड सरकार के अंतर्गत आ गया था। उससे पहले यह जो जैविक उद्यान है यह खुद स्वयं में जो है वो काम करने की शक्ति रखता था और 2009 में झारखंड सरकार ने इसे अपने नियंत्रण में ले लिया था। चलिए बात करते हैं अब आगे। आगे बात करते हैं बिजनेस एक्शन रिफॉर्म प्लान, जो स्टेट के लिए है, मतलब कि राज्य के लिए है, जिसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कहते हैं। इसके 2020 के रिपोर्ट के अनुसार जो है झारखंड को पूरे भारत में पांचवा स्थान दिया गया था और ऐसा इसलिए क्योंकि झारखंड में 2020 में बिजनेस को प्रोत्साहित करने के लिए कई प्रकार के जो है वो कदम उठाए गए थे और इसी को देखते हुए 2020 में जो business reform action plan of the state 2020 के जो रैंकिंग आई थी उसमें झारखंड को पांचवा स्थान दिया गया था। आगे बात करते हैं राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार की। तो राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार जो जल शक्ति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा दिया, दिया जाता है, उसमें 2020 में जो है झारखंड की एक सोसाइटी है, एक एनजीओ है जिसका नाम है सेवा वेलफेयर। कौन सी सोसाइटी है? तो सेवा वेलफेयर सोसाइटी, और इसे जो है 2020 में जल शक्ति पुरस्कार दिया गया था, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। आगे बात करते हैं ई नाम। सबसे पहले तो देखते हैं ई नाम। ई से देखिए इलेक्ट्रॉनिक कह सकते हैं और नाम मतलब नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, मतलब कि राष्ट्रीय कृषि बाजार।
और इसके तहत जो है 2019-20 इसका जो प्रदर्शन था 2019-20 में झारखंड का, उस अनुसार झारखंड को पांचवा रैंक दिया गया था ई नाम के जो पोर्टल है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। क्योंकि ई नाम के अंतर्गत झारखंड के कुल 19 बाजार समितियां हैं जो विभिन्न प्रकार के अनाजों के साथ साथ अलग अलग तरह के कृषि उत्पाद को खरीदती है और देश के दूसरे हिस्सों में बेचने का काम करती है। इससे जो है इलेक्ट्रॉनिक तरीके से बाजार को संचालित करने में सुविधा मिलती है। और इस तरह से जो है ई नाम पोर्टल के तहत जो है झारखंड को पांचवा रैंक दिया गया था। कब? 2019-20 के प्रदर्शन के अनुसार यह जो रैंक आई थी यह 2020 में आई थी, इसका ध्यान रखेंगे। आगे बात करते हैं, यहाँ पे बात करते हैं झारखंड के पंचायतों की। तो झारखंड के पंचायतों में चार सौ छियानवे पंचायत ऐसे बन गए हैं जो पूर्ण रूप से साक्षर हैं, मतलब कि वहाँ की जनसंख्या का पंचानवे प्रतिशत जो भाग है वो क्या है, साक्षर है। और ऐसा इसीलिए क्योंकि अगर पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा साक्षरता किसी पंचायत में होता है तो उसे पूर्ण साक्षर घोषित कर दिया जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। इसमें जो है सबसे अधिक जो है साक्षर वो पश्चिमी सिंहभूम के पंचायतें हैं और पश्चिमी सिंहभूम के तिरानवे पंचायत, हजारीबाग के चौंसठ पंचायत, गिरिडीह के इकसठ पंचायत और देवघर के पचास पंचायत और इसके साथ ही साथ उसके बाद रांची के इकतालीस पंचायतों को पूर्ण साक्षर पंचायत घोषित किया गया था। और इसके साथ ही आपको यहाँ पे ये पता चल जाएगा कि पश्चिमी सिंहभूम में जो है वो जो साक्षरता दर है वो सबसे अधिक है। तो इस तरह का जो है झारखंड में चार सौ छियानवे पंचायतों को पूर्ण साक्षर घोषित किया गया था। आगे बात करते हैं झारखंड जो है वो वज्रपात के दृष्टिकोण से, झारखंड में जैसा कि आप सभी को पता है काफ़ी ज़्यादा वज्रपात होते हैं और इससे जान की काफ़ी ज़्यादा जो है हानि होती है, ख़ासतौर से किसानों की। इसी को देखते हुए क्योंकि झारखंड जो है वो रेड जोन में आता है, तो रेड जोन में आने के कारण झारखंड के सरकार के द्वारा जो है एक ऐप बनाया गया था जिसका ऐप का नाम था दामिनी ऐप। क्या नाम था? दामिनी ऐप या फिर किसान दामिनी ऐप। इसका निर्माण किया गया था। और इसके द्वारा क्या होता है तो मौसम की जानकारी जो है कि ग्रामीण क्षेत्रों में वितरित की जाती है स्मार्टफोन्स के माध्यम से, जिससे कि ये पता चल सके कि किस दिन वज्रपात होने की संभावना सबसे ज़्यादा है, ताकि किसानों को खेतों से उनके घर तक पहुंचाने में सरकार अपनी जो भूमिका है वो अदा कर सके। क्योंकि किसान यदि खेत में रहते हैं और कभी वज्रपात हो पाता है तो उनसे जो है जान की जो नुकसान है वो किसानों की अत्यधिक मात्रा में हो सकती है। और इसी को देखते हुए जो है सरकार ने एक ऐप बनाया है जिस ऐप का नाम है किसान दामिनी ऐप। इस चीज़ का ध्यान रखेंगे।
आगे बात करते हैं तो झारखंड में एक योजना पिछले वर्ष काफ़ी चर्चा में रहा था और झारखंड सरकार ने इसे बढ़ चढ़कर जो है लोगों तक पहुंचाने का भी काम किया था। इसका नाम है झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना। कौन सा योजना? तो झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना। और इसमें जो है झारखंड सरकार ने 213 करोड़ रुपए खर्च करने का टारगेट रखा था और टारगेट क्या था तो 15 लाख लोगों तक अनाज का वितरण करना। देखिए 15 लाख लोग मतलब कि अगर एक फैमिली में 5 लोग हैं तो कितने हो जाएंगे, तो आप उस तरह से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि परिवार कम होंगे लेकिन जो व्यक्ति हैं वो ज़्यादा होंगे, तो लगभग 15 लाख लोगों तक जो है इसका लाभ पहुंचाने के लिए झारखंड सरकार ने टारगेट रखा था। और इसके तहत जो है ग्रीन कार्ड, ग्रीन कार्ड जो है बांटने का जो है लक्ष्य रखा गया था। जैसा कि आप सभी को पता है अभी सरकार लाल कार्ड या पीला कार्ड इस तरह की कार्ड बांटती है, जो किसके तहत आते हैं तो वो आते हैं खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत। और वैसे लोग जो 2013 के तहत जो है वो कवर अप नहीं किए गए थे उनको जो है लाभ देने के लिए झारखंड सरकार ने इस योजना को शुरू किया था, ठीक है। मतलब क्या है कि 2013 का जो आपका खाद्य सुरक्षा अधिनियम था उसके तहत वैसे लोग जो लाभान्वित नहीं हो पा रहे थे वैसे लोगों को लाभ देने के लिए झारखंड सरकार ने अलग से जो है वो योजना शुरू किया था। और इसके तहत कितने रुपए खर्च किए गए थे तो 213 करोड़ रुपए खर्च करने का टारगेट रखा गया था, ठीक है। तो ये जो है इंपॉर्टेंट है, इसके तहत ग्रीन कार्ड बांटा गया था, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ठीक है, ग्रीन कार्ड। चलिए बात करते हैं अब आगे। चलिए अब बात करते हैं चार मेडिकल कॉलेज जो झारखंड सरकार ने नाम बदल दिए थे 2020 में। तो देखिए हजारीबाग मेडिकल कॉलेज जो है उसका नाम रख दिया था शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज और यह हजारीबाग में है। दुमका मेडिकल कॉलेज की बात करें तो इसका नाम रखा गया था Jhano medical college. Palamu medical college की बात करें तो इसका नाम रखा गया था मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज। मेदिनी राय जो है वो राजा थे चेरो राजवंश के, पलामू क्षेत्र में काफ़ी एक्टिव थे। आगे बात करते हैं पाटलिपुत्र मेडिकल कॉलेज की, तो पाटलिपुत्र मेडिकल कॉलेज जो धनबाद में है इसका नाम रख दिया गया है निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज। तो ये जो चारों नाम है ये इंपॉर्टेंट है जो नाम बदले गए हैं और एग्जाम की भी दृष्टि से ये जो चारों नाम है ये इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं तो झारखंड सरकार ने जो है प्रमुख रूप से अगर बात करें तो झारखंड सरकार ने जलावन की लकड़ी कौन कौन सी, तो बांस और आपका जो जलावन की लकड़ी है उसको टैक्स मुक्त कर दिया है, ठीक है, टैक्स मुक्त मतलब कि इसके परिवहन में किसी प्रकार का जो टैक्स है वो नहीं लिया जाएगा। और एक चीज़ ध्यान दें, बांस के जो उद्योग हैं तथा जो इससे जो होने वाली आय है उसको बढ़ाने के लिए जो है यह किया गया है कि बांस से अब किसी प्रकार का जो टैक्स उसके ट्रांसपोर्टेशन में नहीं लिया जाएगा। आगे बात करते हैं तो झारखंड में तीन न्यायालय जो जीएसटी संबंधी विवादों का निपटारा करेंगे, जीएसटी संबंधी, ताकि जो है झारखंड के व्यापारी वर्ग को कहीं बाहर जाने की आवश्यकता ना पड़े या फिर ज़्यादा भागदौड़ करने की जरूरत ना पड़े। इसी को देखते हुए जो है झारखंड सरकार ने तीन न्यायालय को जो है स्थापित करने की कैबिनेट मंजूरी दी थी 2020 में। यहाँ पे ध्यान दें, ये जो न्यायालय है कहाँ कहाँ स्थापित किया जाएगा, तो रांची में, धनबाद में और जमशेदपुर में, क्योंकि आपका जो इंडस्ट्रियल एरिया और इसके साथ ही साथ जो व्यवसायी वर्ग है वो विशेष तौर पर इन्हीं क्षेत्रों में रहता है, तो इसलिए जो है यहीं पे इस कोर्ट की स्थापना की जाएगी और यहाँ पर जो है जीएसटी के निपटारे किए जाएंगे जो भी जीएसटी संबंधी विवाद उत्पन्न होंगे। आगे बात करते हैं तो शहीद महेंद्र सिंह, देखिए शहीद महेंद्र सिंह काफ़ी फेमस आदमी थे, गिरिडीह जिला के बगोदर के विधायक थे। 2005 में जो है इनकी हत्या हो गई थी और इन्हें झारखंड के आंदोलन का जननायक भी कहा जाता है। इनके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जा रही है, किस भाषा में, तो खोरठा भाषा में, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और इस खोरठा भाषा में बनाए जाने वाली जो डॉक्यूमेंट्री है इसका नाम है कीमत चुकाती ज़िंदगी। क्या नाम है, तो कीमत चुकाती ज़िंदगी है। और ये जो है शहीद महेंद्र सिंह पर बनने वाला डॉक्यूमेंट्री है, तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। खोरठा भाषा में यह जो डॉक्यूमेंट्री है ये बनाया जा रहा है। 2005 में इनकी हत्या हो गई थी। तो इस इस तरह से आज हम लोगों ने डिस्कस किया कुछ महत्वपूर्ण Current Affairs को झारखंड रिलेटेड। आगे आने वाले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण Current Affairs को डिस्कस करेंगे जो खास तौर से jpsc के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।